हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी वीडियो लेके आई हूँ, जिससे आप अपने घर में जो एक दो चूहिया हो उसको आराम से भगा सकती हैं। अगर हम बहुत कोशिश करते हैं चूहियों को मारने की या उसको भगाने की, लेकिन वो नहीं जाती हैं। अगर घर में एक दो चूहिया हो गई तो बहुत ज़्यादा नुकसान कर देती हैं और उसमें कीटाणु भी बहुत होते हैं और पता नहीं कहाँ कहाँ से वो आती हैं और खाने में ऐसे ही वो छू लेती हैं। अगर हम किचन बंद करते हैं तो रात भर वो इधर उधर भटकती ही रहती हैं। और कभी कभी बुक हो गए या खाने का सामान हो गया या कोई बोरी सोरी रखी तो उसमें भी वो कुतन कर उसको बेकार कर देती हैं। और इसको हम बहुत कोशिश करते हैं लेकिन ये भागती भी नहीं है। उसके लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक लेके आए जिसके आप बहुत ही आसान तरीक़ों से इसको भगा सकते हैं। उसके लिए फ्रेंड आपको कुछ नहीं करना, जो आपके किचन में आप उसको ही यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपको लेना है बेसन। अगर आपके पास बेसन नहीं है तो आप कोई भी आटा इसमें ले सकते हैं। लेने के बाद आपको क्या करना होगा फ्रेंड, आपको बस एक कटोरी लेनी है। कटोरी में आपको दो चम्मच बेसन लेना है, बस दो ही चम्मच लेना है, क्योंकि इसको अच्छे मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं बनाना है, थोड़ी ही मात्रा में इसको हम बनाएंगे। उसके बाद में इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे निरमा, जो कोई मतलब जो आप यूज करती हूँ वही आप इसमें निरमा डाल सकते। निरमा डालने के बाद इसको अच्छे से हमको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे मीठा सोडा।
बस
आपके किचन में जो भी मीठा सोडा हो आप इसमें इस तरह से डाल दीजिए। डालने के बाद उसको भी अच्छे से मिला लीजिए। अब हम तीनों चीज़ों को चम्मच के हाथ मतलब हाथों से नहीं, इसको चम्मच से ऐसे ही मिला देना है। उसके बाद में हम कोई भी पेपर लेंगे या न्यूज़ पेपर हो गया और वैसे ही पेपर होगा जो बच्चे पढ़ते हैं, हम लोग पढ़ते हैं, घर में रखा रहता है, वैसे भी पेपर आप ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह का पेपर आप ले सकते हैं। पेपर ले लें और एक ले लीजिए ढक्कन, किसी भी प्लास्टिक का हो जो आप यूज ना करती हूँ। कभी कभी हमारे घर में इस तरह के ढक्कन पड़े रहते हैं और इसको हम ऐसे ही फेंक देते हैं। डिब्बा इसको टूट जाता है तो ढक्कन को हम फेंक देते हैं। बस आपको वही ढक्कन लेना है, लेकिन आपको इसको फिर यूज नहीं करना है, इसको फेंक ही देना है। उसके बाद में फ्रेंड क्या करना है, आपको इसमें थोड़ा सा पानी डालना है। ये देखिए इस तरह से आप इसमें पानी डालिए थोड़ा थोड़ा और इसको अच्छे से मिला लीजिए। ये देखिए फ्रेंड आपको चम्मच से इसको अच्छे से मतलब मिला देना है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इसी तरह से आपको मिलाना है, अपने हाथों से नहीं, बस आपको इसको चम्मच से मिला देना है। उसके बाद में एक चीज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट है जो इसमें डालना है, उससे मतलब थोड़ा सा ये जहरीला हो जाएगा। जो भी चूहे खाएंगे इसको वो आपके घर में दोबारा नज़र भी नहीं आएंगे। अगर आप चाहें तो जो आप machhar भगाने वाले जो रखते हैं वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। अगर आपके पास ना हो तो ये इसका नाम है लक्ष्मण रेखा, इसको लक्ष्मण रेखा ही बोला जाता है। आप किसी भी मेडिकल स्टोर पर जाएंगे और कहेंगे तो आपको पाँच रुपये का ये मिल जाएगा। ये बहुत बड़ा सा था, अब छोटा हो गया। मैं ऐसे ही इसको लगाती रहती हूँ, जहाँ भी चींटियाँ होती एक लाइन खींच दे वहाँ से वो भाग जाती हैं।
आप इसको इस तरह से इसमें कर लीजिए और उसके करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कीजिए। देखिए फ्रेंड, जिस तरह से मैं कर रही हूँ उसके वैसे ही आप इसको अच्छे से मिक्स करना है। अगर आप चाहें तो अपने हाथों से इसको मिक्स मतलब मिला सकती हैं अच्छे से, अगर ना हो तो ऐसे ही आप इसको चम्मच से थोड़ी देर इस तरह से करते रहिए तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड, इसमें दाना बिल्कुल भी ना पड़ा रहे तो अच्छी बात है, वो अच्छे से मिक्स हो जाता है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको मिक्स कर लेना है। मिक्स आपको इसको दो तीन मिनट तक अच्छे से मतलब ऐसे ही इसको मिक्स करना है, ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड, इसको ऐसे ही मैंने थोड़ी देर तक ऐसे ही इसको मिक्स किया है। देखिए अब ये फूटने लगा है, अब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इसी तरह से आपको भी करना है। ये देखिए अब ये हो चुका है। अब चलते हैं हम इसको, अब हम आपको बताएंगे कि इसको आप यूज किस तरह से कर सकते हैं। आपको इस तरह से पेपर लेना है, पेपर हो या मतलब जो न्यूज़पेपर हो, आप कोई भी पेपर ले सकते हैं, उस पर इस तरह से आप लगा दीजिए। देखिए फ्रेंड, जिस तरह से मैं चम्मच से लगा रही हूँ, अगर आप चाहें तो अपने हाथों से लगा लीजिए, लेकिन हाथों को अच्छे से धुल लीजिएगा बाद में, क्योंकि इसमें थोड़ा जहरीलापन होता है ना, इसीलिए आपको हाथों को बाद में अच्छे से धुल लेना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आप इसमें लगा दीजिए। लगाने के बाद इसको रख दीजिए और फिर एक मतलब जो प्लास्टिक का ढक्कन लिया था मैंने, उसमें भी इस तरह से, ये देखिए इस तरह से आपको लगा देना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आप लगा देना है। ये देख सकते हैं वीडियो में आप, इसी तरह से आपको लगाना है। ये देख सकते हैं, लगाने के बाद इसको यूज करने के बाद ढक्कन भी आप फेंक दीजिएगा। ये देखिए अच्छे से मैंने इसको लगा दिया है, हाथों से भी लगाया है और हाथ में अच्छे से मैंने वॉश कर लिया था। इसको अच्छे से लगाने के बाद में आपका जो मेन डोर है या कोई खिड़की है कि जहाँ से पीछे वाला हिस्सा है कि जहाँ से चूहिया आपको जहाँ भी लगता हो कि चूहिया यहाँ से आ सकती है, बस आपको वहीं इसको रख देना है। अगर अगर आपके घर में बच्चे हों तो उनको बता कर रखिए कि इसको छुएंगे नहीं, बच्चे थोड़ा सा नादान होते हैं ना तो वो छू लेते हैं, इसीलिए आप उनको बता दीजिए कि इसको मत छूना, तो वो नहीं छुएंगे। अगर बताएंगे नहीं तो वो बार-बार उसी को छुएंगे, अगर बता देंगे जहरीला है तो वो नहीं छुएंगे। वहाँ आपको रख देना है। फिर आप जहाँ गैस रखती हो वहाँ भी आप इस मतलब जो कागज़ में लगाया था उस तरह से आप इसको रख दीजिए। ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है फ्रेंड्स, इसे ज़रूर यूज कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा ये यूज आपको कैसी लगी, मतलब ये टिप्स आपको कैसी लगी। ओके फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। Thank you video को देखने के लिए।